36 गड़ के बिलाई तीन इलाके में प्रोफेसर विनोध शर्मा पर जानलेवा हमला किया गया था अब इस मामले में पूलिस ने अपनी जांच तेज कर दी है इस मामले को लेकर गुरुवार को प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री गुपेश बगेल के बेटे चैतन्य बगेल से पूछताच हुई उन्हें खाने तलब किया गया था इस दोरान कॉंग्रेस के कई नेता भी मौजूद थे बता दें कि इसे मामले को लेकर दूर्ग S.P. ने आरोपियों के खिलाफ लूक आउट नोटीस जारी किया था प्रफेसर विनूद शर्मा पर जानलेवा हमले की मामले में अब तक चार आरोपी ग्रफतार हो चुके हैं मुख्यारोपी प्रबीर कुमार शर्मा और उसका साथ ही अभी फरार हैं हमले में प्रफेसर विनूद शर्मा गंभी रूप से घायल हो गए थे अभी भी उनका इलाज जारी है बिलाई तीन थानाक शेत्र का ये पूरा मामला है